दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक ऐसा शानदार business idea लेकर आया हूं जिसके माध्यम से आप हर महीने आठ लाख दस हज़ार रुपये महीने बड़े आराम से आप कमा सकते हैं। और दोस्तों, जिस प्रोडक्ट की आज मैं बात करने जा रहा हूं वो प्रोडक्ट आपको पैंसठ रुपये किलो में आपको बड़े आराम से मिल जाएगा और हाथों हाथ पंद्रह सौ रुपये किलो में बिकने वाले प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूं। लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपके समझ में आएगा, अदरवाइज़ आप चीज़ें मिस कर जाएंगे और फिर इसका फ़ायदा आप नहीं उठा पाएंगे। और मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि कैसे आप इतने ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप बहुत कम लागत में अपना करेला पाउडर का Business शुरू कर सकते हैं और हर महीने लाखों रुपए कमा सकते हैं। इस काम के लिए आपको मार्केट से कच्चा माल आदि खरीदने या किसी भी चीज़ की मशक्क़त करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ एक सिंपल और छोटा सा काम करना है, जैसे एक जगह जहां से ये बनाया जाता है, मतलब जहां ये तैयार होता है करेला का पाउडर, वहां से आपको ख़रीदना है। वो जगह हम आपको बताएंगे कि कहां से आप सबसे सस्ता और अच्छा करेला पाउडर खरीद सकते हैं और आपको सबूत के साथ दिखाएंगे दोस्तों कि कहां पर यही करेला पाउडर पंद्रह गुनी से भी ज़्यादा महंगे में बिकता है, मतलब पंद्रह सौ रुपये किलो से भी ज़्यादा में बिकता है। दोस्तों, करेला पाउडर एक ऐसा पाउडर होता है जो आज सभी की ज़रूरत बनता जा रहा है। इसकी मांग इतनी ज़्यादा है कि आप छोटी सी इन्वेस्टमेंट करके और इससे आप इसके माध्यम से अच्छा बड़ा Business आप अपना खड़ा कर सकते हैं और हर महीने लाखों रुपए महीने आप कमा सकते हैं। अभी दोस्तों आपको वीडियो में दिखा रहे हैं कि आपको हम कैसे आपको India मार्ट की वेबसाइट में करेला पाउडर सिर्फ पैंसठ रुपये किलो में आप खरीद सकते हैं। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उस लिंक से भी आप जाके और इस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं थोक में। इसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि आप कैसे इसे ऑनलाइन और ऑफलाइन बड़ी-बड़ी कंपनियों को बेच सकते हैं। आपको अमेजन की वेबसाइट, जो कि अमेजन शॉपिंग और ख़रीद बेच की में विश्व में नंबर एक पर आती है, यहाँ पर करेला पाउडर पंद्रह सौ रुपये का एक किलो बिक रहा है और अच्छा खासा बिक रहा है और इसकी कमी बनी रहती है क्योंकि ये Business बहुत कम लोग करते हैं और इसमें बिल्कुल भी कंपटीशन नहीं है कि आपको कोई भी चीज़ कंपटीशन फेस करनी पड़ेगी। तो इस Business में आपको किसी भी प्रकार का कोई कंपटीशन फेस नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। अब आपको इसके लिए, इस Business के लिए क्या करना होगा, तो सबसे पहले आपको India मार्ट से थोक रेट में करेला पाउडर खरीद लेना है। इसके बाद आपको इसकी अच्छी सी पैकिंग करना है, या तो आप प्लास्टिक के डिब्बे में कर सकते हैं या आप अपने ब्रांड के नाम से बनवा कर आप पन्नी में इसे पाउच में पैक कर सकते हैं।
या फिर आप पाउच सिंपल मंगवा के और स्टिकर अपने प्रिंटिंग प्रेस वालों के यहाँ जाकर आप इसे स्टिकर बनवा के इसमें चिपका के और आप पाउच के माध्यम से भी इसे बेच सकते हैं। फिर इसके बाद आपको फूड का लाइसेंस लेना पड़ेगा, जिसे हम F S S A I फसाई का लाइसेंस भी कहते हैं और इसे फूड के लाइसेंस के नाम से भी लोग जानते हैं। और फूड का लाइसेंस बनवाने के लिए आपको टोटल एक हज़ार रुपये तक का खर्चा आता है। आप इस लाइसेंस के लिए ऑनलाइन भी गूगल पर जाकर अप्लाई बड़े आराम से कर सकते हैं और आप खुद भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपसे नहीं बनता तो अगर आपके आसपास कोई भी सीए या चार्टर अकाउंटेंट है तो वहाँ जाकर भी बनवा सकते हैं, या फिर एमपी ऑनलाइन या कि जो भी ऑनलाइन की शॉप हैं या सीएससी सेंटर है, वहाँ से भी आप इसका रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं और इसका लाइसेंस आप तुरंत हैंड टू हैंड आप हाथों हाथ ले सकते हैं। अब इस Business में आपको कितना मुनाफा होगा, तो दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूं कि आप एक किलो पाउडर मात्र पैंसठ रुपये किलो में ख़रीद रहे हैं और आपका एक किलो पाउडर पंद्रह सौ रुपये में बिक रहा है। इस तरह से आपको हर किलो बेचने पर, जैसे आप पंद्रह सौ रुपये में बेचेंगे लेकिन आपको मिलेगा कितने, पैंसठ रुपये में, और हम पैंतीस रुपया अदर आपका खर्चा लगा देते हैं तो भी आपको चौदह सौ रुपया पर किलो बचता है। और इसमें आप मात्र पैंतीस रुपये और खर्चा जोड़ देंगे, जिसमें आपका ट्रांसपोर्टिंग आएगा, टैक्स आएगा, पैकिंग का खर्चा आएगा, लेबर, किराया या दुकान का बिजली बिल आदि। एक किलो में पैंसठ रुपया का पाउडर पड़ेगा और पैंतीस रुपये इन सब चीज़ों में खर्चा आएगा। मतलब हम मोटा मोटी आपको सौ रुपया का बता दे रहे हैं कि सौ रुपया किलो आपको ये पड़ जाएगा। तब भी आपको हर एक किलो बेचने पर चौदह सौ रुपये की बचत होगी। लेकिन आपका नया ब्रांड हो गया और नया काम होगा तो इतना महंगा जल्दी नहीं बिक पाता है। जो पुराने ब्रांड हैं उनके बहुत जल्दी बिक जाते हैं, लेकिन अगर आपको मार्केट में जमाना है तो आप कम रेट में इसे बेच सकते हैं और अपना नाम कमा सकते हैं और अच्छी सेल करके आप पैसा भी कमा सकते हैं। तो आप मार्केट रेट से बहुत कम रेट पे इसे बेचिए, मतलब एक हज़ार रुपये किलो के हिसाब से आप इसे बेचकर अपना Business स्टार्ट करिए। अब इसमें से पैंसठ और पैंतीस एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस जो भी अलग खर्चा है, जैसे ट्रांसपोर्टिंग का हो गया, टैक्स हो गया, पैकिंग खर्चा हो गया, लेबर हो गया, आपकी किराया हो गया, बिजली पानी जो भी खर्चा होता है वो आप पैंतीस रुपया और ऐड कर लीजिए, तो आपको टोटल सौ रुपये का खर्चा आप इसमें निकाल दीजिए। फिर भी अगर एक हज़ार रुपये आप किलो बेचते हैं, सौ रुपये टोटल खर्चा अगर आप निकाल देते हैं तो आपको नौ सौ रुपये किलो बड़े आराम से बचेगा और ये पूरा आपका पूरा आपको प्रॉफिट होगा। और आप इसे जैसे मोटा मोटा भी आप अगर नौ सौ रुपये किलो के हिसाब से मुनाफा मान लेते हैं तो आपको सत्ताईस हज़ार रुपये का मुनाफा डेली होगा। अगर आप तीस किलो डेली ये पाउडर बेच लेते हैं तो आपको सत्ताईस हज़ार रुपये का मुनाफा होगा। और इस हिसाब से आपको हर महीने आठ लाख दस हज़ार रुपये महीने आपकी कमाई होगी। अब आप के मन में सवाल आया होगा कि 30 किलो कैसे बेचेंगे, तो उसका भी मैं तरीका आपको बताऊंगा। 10 ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट बताऊंगा जिसमें इसकी अच्छी खासी सेल होती है, वहां पर आप फ्री में रजिस्ट्रेशन करके और इस Business को आप स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी बिना कहीं गए। कंपनी के लड़के आएंगे, आपके यहाँ से माल उठा ले जाएंगे और वो बेच के आपके अकाउंट में पैसे डाल देंगे। और अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं अपने आसपास के एरिया में तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप घर बैठे इस प्रोडक्ट को बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको 10 ऑनलाइन वेबसाइट का नाम मैं बता रहा हूं, आप चाहें तो लिख लें। तो आप अगर हर वेबसाइट से आपको 3 किलो का भी ऑर्डर आता है तो दोस्तों अगर 3 किलो एक वेबसाइट से आता है तो भी आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि एक वेबसाइट से अगर 3 किलो आएगा तो 10 वेबसाइट से 30 किलो का ऑर्डर आएगा। 30 किलो बहुत कम बता रहा हूँ, लोगों के 50-50 100-100 किलो भी ऑर्डर आते हैं एक दिन में और अच्छा खासा वो पैसा भी कमा रहे हैं। तो ऑनलाइन बेचने के लिए आपको मैं कंपनी को नाम बता दे रहा हूँ, इसे आप लिख भी सकते हैं। पहला अमेजन हो गया, दूसरा फ्लिपकार्ट हो गया, तीसरा अजियो हो गया, फिर चौथा जियो मार्ट हो गया, पांचवा डी मार्ट हो गया, इसमें भी आप ऑनलाइन बेच सकते हैं। उसके बाद छठवां हो गया स्नैपडील, सातवां हो गया ग्रोफर्स, आठवां हो गया बिग बास्केट, नौवां हो गया स्पेंसर्स, दसवां हो गया नेचर बास्केट, ग्यारहवां हो गया पेटीएम में भी आप इसे बेच सकते हैं। और भी ऐसे बहुत सी वेबसाइट हैं, मैं आपको ग्यारह वेबसाइट का नाम बता दिया हूं, जिसमें आप रजिस्टर्ड करके और आप प्रोडक्ट को उसमें बेच सकते हैं। आपको रजिस्टर्ड करना है इन सभी वेबसाइटों पर, और इन सभी वेबसाइटों पर फ्री में आपका प्रोडक्ट रजिस्टर्ड होगा, आपकी कंपनी रजिस्टर्ड होगी। और फ्री में रजिस्टर्ड करने के बाद आप अपने प्रोडक्ट की फ़ोटो खींचकर इन सभी वेबसाइटों में आप कैटलॉग के जगह ये अपना फ़ोटो खींच के, लेकिन फ़ोटो साफ और चमकदार और सुंदर दिखनी चाहिए, ऐसी फ़ोटो आप अपलोड करें। तो आपको दोस्तों मैंने यहाँ पे 10 वेबसाइट 11 वेबसाइट बताई है जिसकी पहुंच और डिलीवरी लगभग पूरे India में है। ये जितनी वेबसाइटों के नाम बताए हूँ ये पूरी जगह, हर जगह पूरे India में इसकी डिलीवरी बड़े आराम से होती है। और दोस्तों आप इसके माध्यम से आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। और अगर आप आठ लाख दस हज़ार रुपये महीने कमाते हैं तो ये एक अच्छी इनकम होती है, वो भी आपको बहुत कम पैसे लगाकर। लेकिन अगर आप इस करेला पाउडर को घर में भी बनाना चाहें तो आप घर में भी बना सकते हैं। उसके लिए आपको मार्केट से करेला खरीद लेना होगा, उसकी मैं प्रोसेस आपको बता दे रहा हूँ। अगर आपको घर में पसंद आता है तो आप घर में भी ओरिजिनल पाउडर बनाकर और इसे सेल कर सकते हैं अच्छी पैकिंग करके।
तो मार्केट से आपको सबसे पहले करेला का पाउडर, करेला खरीदना है और इसके बाद आप इन करेलों को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और काटने के बाद आप इन्हें धूप में दो तीन दिन तेज़ धूप में आप इसको सुखा दीजिए या कि फिर आप ओवन से भी सुखा सकते हैं। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप धूप में रख दीजिए तो दो दिन में ये पूरा अच्छी तरह सूख जाएगा। और इसको सूखने के बाद आप इसे अपनी मिक्सी में या कि ग्राइंडर में इसका पाउडर बना लेना है, एकदम महीन पाउडर। बस आपका बन गया आपका करेला पाउडर। और ये करेला पाउडर बना के आपको अच्छी पैकिंग करके और अपने नाम की पैकिंग करके और मार्केट में इसे सेल करना है, वो भी घर बैठे। दोस्तों, आज का business idea कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और भी कोई जानकारी लेना चाहें तो कमेंट करके पूछ सकते हैं आप। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें जिससे ज़रूरतमंदों को फ़ायदा मिल सके, और वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और उसके बगल में बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि मैं कोई भी वीडियो अगर अपलोड करूं अपने चैनल पे तो सबसे पहले वो आपके पास उसका नोटिफिकेशन जाए और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।